Hi guys, how are you? कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप अपने घर में खुश होंगे और हेल्दी होंगे। मेरा नाम है रूबी। अगर आप नए हैं मेरे चैनल को, आपको नहीं पता तो मेरे चैनल का नाम है रॉयल मेकअप एंड ब्लॉगिंग। तो आज मैं जो बात करने वाली हूँ वो है कैस्टर ऑयल के बारे में, जो कि बहुत ही यूज़फुल है। हम उसे भूल जाते हैं, हमें पता नहीं कि इसके कितना गुणकारी है हमारे स्किन और हेयर के लिए। तो आज मैं आपको कुछ इसके ही फ़ायदे बेनिफिट बताऊंगी कि आपने कैसे कैसे इसे यूज़ कर सकते हैं। अगर आपके हेयर नहीं भी है, किसी के भी मतलब बहुत ग्रोथ नहीं है, जहाँ बॉल हेड है, जहाँ बहुत कम आते हैं, वो भी लगा लीजिए लगातार थर्टी डेज़, तो आप आपका रिज़ल्ट देख सकते हैं, आपके बाल आ जाएंगे। तो मैं आपको लिए लेडीज़ के लिए दिखाऊंगी कैसे कैसे यूज़ करना है, तो ज़रूर करके देखें तो डेफिनेटली आपको रिज़ल्ट मिलेगा। और इसे हम अलग अलग तरह से कई आ, कई तरीके हैं इसके यूज़ करने के, जो मैं आपको आज इस वीडियो में बताऊंगी। गाइस, अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, subscribe ज़रूर करें, तो कमेंट करना ना भूलें। तो चलो ना बातें ज़्यादा ना करते हुए मैं शुरू करती हूँ वीडियो। तो देखिए आपने कैसे इसे यूज़ करना है। तो बाय बाय। तो गाइस चलो देखिए, ये है castor oil. तो आपको कहीं भी जे अमेजोन से या स्टोर से, इंडियन स्टोर से, यहाँ किसी भी स्टोर से मिल जाता है, इंडिया से किसी भी, इंडिया में भी हर एक दुकान में आपको अवेलेबल मिल जाता है। तो मेरे पास जो है hundred percent pure Jamaican black castor oil है। तो इसके कई तरह के होते हैं, ऑर्गेनिक भी होते हैं, जैसा भी आपको पसंद हो आप ले सकते हैं। तो गाइज़ मेरे पास जो है थोड़ा ऐसे पंप की तरह है, कई तरह की पैकेजिंग आती है, ये पंप वाली है और आपको दिखाती हूँ मैं। ये बहुत ही ज़्यादा थिक होता है, आपको बस थोड़ा सा ही यूज़ करने की ज़रूरत होती है, बहुत ज़्यादा नहीं। तो देखिए थोड़ा ये हाँ आम ऑयल के जैसे आम ऑयल जो बहुत ही थिक नहीं होते, थिन होते हैं, पतले होते हैं, ये ऐसा नहीं, ये आम ऑयल के मुकाबले बहुत ही ज़्यादा थिक है गाइस। तो ये हो गई इसकी बात। तो आप कहीं से परचेस कर सकते हैं, अवेलेबल है पूरे जगहों पर। तो आपको इसके फ़ायदे में अभी बताती हूँ। तो चलिए चलते हैं वीडियो की ओर।
तो गाइस देखिए, यहाँ मैं कोकोनट ऑयल ले रही हूँ, जो भी आपके पास है, और थोड़ा सा इसमें मैं मिलाऊंगी castor oil, क्योंकि थिक होता है। जैसे मैंने आपको दिखाया, एक चमचा आपने कोकोनट का लेना है तो आधा चमचा इसका लेना है, बहुत ज़्यादा थिक होता है। तो देखिए आप देख रहे हैं तो आपने आपके बालों के अकॉर्डिंग ही लेना है कि आपके कितने बाल हैं। अगर थोड़े हैं तो थोड़ा ही इतना ही चल जाएगा, बट अगर कुछ ज़्यादा है तो आप दो चम्मच भी ले सकते हैं। दो चम्मच में आधा चम्मच या एक चम्मच ये अपने castor oil मिक्स कर लेना है। तो तो लगाने के बाद भी आपने दो घंटे रखना है इसे गाइस। तो हम फिर भी आप जब धोएंगे आपके हेयर ऐसे लगेंगे कि इनमें कुछ लगा हुआ है, तो थोड़ा वो ही आपके hair growth के लिए अच्छा है। इसलिए आपने ये आ, महीने में दो तीन बार करें प्रोसीजर तो। बट अगर आपके आ, बाल बहुत ही ज़्यादा कम है फिर तो आप चाहे इसे डेली भी यूज़ कर सकते हैं। नहाने के बाद अकेला थोड़ा सा castor oil लिया और अपने हेयर पे लगा लिया, स्कैल्प पे, चाहे आप मैन है चाहे वो मैन। अगर आपके हेयर नहीं है तो रोज़ रोज़ भी आप थर्टी डेज़ लगा कर देखो तो रिज़ल्ट देख सकते हैं। बट अगर अपने बाल हमारे ज़्यादा है, हम थोड़ा ज़्यादा गिर रहे हैं, तो उसके लिए आपने ऐसे फोल फोल कर उनके स्कैल्प पे, बालों के जड़ों पे हमने अच्छी तरह सारी और लगा लेना है। ये जो मैंने मिक्सचर बनाया है आपने देखा, ऑयल कोकोनट का और castor oil का। अगर आपके पास कोकोनट ऑयल नहीं है, अगर किसी भी ऑयल में आप ये यूज़ कर सकते हैं गाइस। तो आपने अच्छे से मेक श्योर कर लेना है, लग जाना है, मसाज कर लेनी है। तो फिर आपने इसका बालों को रोल कर लें, क्लिप लगा लें, जो करना है कर लें। तो इसे दो घंटे रखें, बाद में वॉश करें। तो ऊपर चाहे आप कोई भी लगा सकते हैं, हेयर कवर कर सकते हैं, तो मैं नहीं कर रही। तो देखिए सेकंड यूज़ है इसका, थोड़ा सा हमने लिया। तो आप अपने ये भी आप रोज़ ही डेली करें थर्टी डेज़, तो आप देख सकते हैं रिज़ल्ट। आपने अच्छे से मसाज करनी है, सोने से पहले कर लें, दिन में कर लें, जब भी हो, तो आप डेफिनेटली रिज़ल्ट देख सकते हैं। मेरे कई भी क्लाइंटों ने बताया है, तो उन्होंने यूज़ किया है तो उनके hair growth हो गई है। वैसे मैं नहीं लगाती हूँ, कभी पहले लगाती थी, रोज़ रोज़ नहीं लगती तो, बट मेरे हस्बैंड को लगाते थे तो फ़र्क दिखते हैं, लेकिन डेली लगाओ। अगर आप डेली नहीं लगाते तो आप रिज़ल्ट नहीं देखेंगे। तो देखिए अब मैंने धो लिए, बाल कितने शाइनी लग रहे हैं। तो धोने के बाद भी आपको ऐसे लग रहा है कि मॉइस्चराइज़र इनमें है। तो उसके बाद तीसरा हम इसे यूज़ कर सकते हैं अपने आई लैशेज़ पे और आई आई जो आपकी अंडर आई है उसके उस पे भी ये यूज़ कर सकते हैं। ये अपने मॉइस्चराइज़ रखती है और अपने काल, काले घेरों को भी रिमूव करती है। तो आप ज़रूर से इसे अपने फेस पे भी अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपको एक्नी की प्रॉब्लम है, जहाँ एक्नी स्कार, कालापन कुछ भी है, तो ज़रूर अच्छे से इसे मसाज करें और बाद में धोएं तो आप देख सकते हैं कि कैसा। अगर आप ज़्यादा एक्नी है तो आप रात में भी लगा सकते हैं, तो पूरा आपको रिज़ल्ट मिलेगा। लेकिन अगर आप ऐसे मसाज करके भी मुंह धो लें तो आपको बहुत ही बढ़िया फेस हो जाएगा, स्किन आपकी बेबी सॉफ्ट हो जाएगी। तो लिप्स पे भी हम इसे यूज़ कर सकते हैं, जो आपके फटे फटे होंठ ना लगें। तो अगर आपके एंड्स ऐसे मेरे जैसे रुके सुखे हेयर हो चुके हैं तो थोड़ा सा हेयर लें तो ऐसे ऑयल लें लगाकर इसे ठीक कर सकते हैं। बाय बाय गाइस, मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो।